Hello viewers Welcome to my channel Friends, आज हम ये कुशिन कबर का design बनाईंगे ये मैंने पैच पर कुशिन कबर का design बनाया है इससे हम कुशिन कबर, पिल्लो कबर, बैड़ शीट ये कुछ भी अपनी imagination से बना सकते हैं कुशिन कबर का design बनाना शुरू करते हैं कुशन कबर का डिजाइन बनाने के लिए ये मैंने कपड़े की कटिंग कर ली है ये मैंने बाइट कलर के दो स्टिप्स लिए है और ये हमारे अलगलग कलर के तीन स्टिप्स है ये स्टिप्स है इसका हमारा मेजर्मेंट है त्री एंड हाफ इंच है यहां से और इस साइड से हमारा यह 14 इंच है यह हमारे दो पीस है यह हमारे तीन कलर के तीन पीस है तो यह हमारे मेजरमेंट में यहां से 1 एंड हाफ इंच है तीनों पीसिस हमारे 1 एंड हाफ इंचिस के है और यहां से हमारे यह 14 इंचिस है अब इन पीस को हम सेट करेंगे जैसे ये दो पीस है हमारे ये दुनों आसपास में ऐसे आएंगे इसके बाद हमारा ये पीस यहां पे आएगा और रेड पीस हमारा सेंटर में आएगा और ये हमारा जैल लो है ये हमारा यहां पे ऐसे आएगा ये सारी स्टिप्स मैंने ऐसे सेट कर द set करते हैं ये सारी strips मैंने silky ready कर दी है ये piece हमारा ready हो गया है ये दूसरा piece ready करेंगे तो इसके लिए भी ये मैंने strips cutting कर ली है ये कपड़ा है हमारा यहां से 5 and half inches है ये हमारा एक piece है और यहां से हमारा ये 12 inches है और ये हमारे 2 piece है तो यहाँ से यह हमारा टू एंड हाफ इंचिस है बाकि इसके बराबर आएगा अब ये दो पीस है इसको हम एक इदर लगाएंगे और एक इदर लगाएंगे और यहाँ पे हमें ये पीस भी सिलने है इसके साथ यहाँ पे ऐसे सिलेंगे और ये हम ऐसे सिलके रेडी करते है ये पीस भी मैंने सिलके रेडी कर दिया है इसके बाद हम एक और पीस रेडी करेंगे जैसे ये पीस हमारा 5 एंट 1.5 इंचिस है और ये दो पीस है हमारे ये हमारे 2 एंट 1.5 इंचिस है जितना हमारा ये पीस था इसी के साइज का है ये और ये हमारे दो पीस है इसको भी हम ऐसे दोनों साइड में लगा के सिलाई करके रेडी करते हैं ये पीस भी मैंने सिलके रेडी कर दिया है, ये हमारे तीनों पीसे रेडी हो गए हैं, इनको हम आइरन करके ये जो सिलाईया है अच्छे से बिठा लेंगे, अब ये तीनों पीस मैंने आइरन कर दिये हैं, अब एक पीस हम ऐसे रखेंगे, ये पीस मैंने इस तरह से रखा है, अब यह हमारा जब सिलाई लगाते हैं तो थोड़ा आगे पीछे हो जाता है कपड़ा तो यहां से हम स्गेल रखे एकदम पराबर रखे लाइन लगाएंगे और यह एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर लेंगे यह हमारा एकदम पराबर कट आगया है अब यहां से हमें मेजर्मेंट करना है यहां से दो इंच पे हमें निशान लगाना है इस सैड में भी हम दो इंच पे निशान लगाएंगे और यह निशान है इसको मिला के एक लाइन लगा लेंगे यह लाइन मैंने लगा दी है यहां से कट कर लेते हैं कपड़े को यह हमारा एक माप हो गया है अब इस कपड़े को आगे रखेंगे और इसी के ब्राबर रखे कट कर लेंगे ये कपड़ा एकक्दम बराबर आना चाहिए है हमारा तब भी डिजाइन हमारा बराबर आएगा बाद में जब हम सिलाइ करेंगे इसी तरह हम आगे- आगे पूरे पीस कट करेंगे ऐसे मेजर्मेंट करके अब ये पीस मैंने काट दिये हैं इनको हम side में रखेंगे अब यह दूसरा पीस है हमारा इसकी cutting करेंगे यह पीस है यहां पे भी हम एकदम यह बरावर करके कपड़े को ऐसे लान लगाके यह कट कर लेंगे यह मैने बराबर कर दिया है कपड़ा अब यहां से भी हमें दो इंच की यह लाइन लगाने है जैसे हमने पहले 2-2 इंच के काटे हैं उसी तरह से हम लाइन लगाके ये सारे पीस भी कट करते हैं ये पीस भी मैंने कट कर दिये है अब ये पीस है हमारा इसके भी हम इसी तरह कटिंग करेंगे जैसे ये भी हम दो दो इंच के कट करेंगे पीसे इसको अब ये पीस हमारे रेडी हो गए है अब इन पीसे को हम अरेंज करेंगे जैसे ये पीस है हमारा इसको हम यहां पे ऐसे सेट करेंगे उसके बाद ये पीस हमारा आएगा तो ये कलर है हमारा और ये कलर यह हमारा यहां पे यह बराब बराना से यह इस तरह से यह दियान रखना है यहां पे इसके बाद हम यैलो वाला पीस लेंगे तो यह भी हमें यह जॉइंट है और यह जॉइंट इस तरह से हमें लगाना है इस पीस को यह हमारा देखिए ऐसे बना है और यह हमारा इस तरह बन bull बला लगेगा तो ये हमारा इस तरह आएगा ये ये blue है और ये joint दुञओ हमारे ये जूआइगा इस तरह हने चाहिए उसके बाद ये हमारा blue color है ये इसके साथ ऐसे आएगा इस तरह से हमारा design बनता जाएगा ये मैंने लगाया अभी ये लगाएंगे हम इसी तरह से सारे पीस को सेट करते हैं ये सारे पीस मैंने ऐसे सेट कर दिये हैं अब इसी तरह से हम इनको स्टिच करेंगे एक भी हमें हिलाना नहीं एक के करके सिलेंगे जैसे ये हमारा first पीस है तो इसको हम ये corner और ये कोर्न आरे अच्छे से मिलने चाहिए इस तरह से और यहांपर हम सिलै लगाएंगे यह जिल्ज़ मैंने लगा दी है यह देखिया हमारा इस तरह से ये सिलाई एकदम survived बराब बर आनी चाहिए ये लगतर आरे पिस बन गया है आएगी तो यहां पिसलाई लगाती हूं अब यह पीस मैंने सिल दिया है यहां पर यह हमारा देखे बराबर आया है अब अगला पीस भी हम इसी तरह से लेंगे सारे पीसिस को हम इसी तरह से लेंगे बस यह ध्यान रखना है यह हमारा जो कोर्णर है यह हमारा बराबर आना च एक्दम इसके फिनिशिंग आईगी in अब देखिए यह पैटरन बनके रेडी हो गया है इस तरह से हमारा यह पैटरन बने का अब यह हमारा यहां पे ज्वाइन्ट है यह कपड़े यहां से हमें सीधा कर लेना है इस कपड़े को ऐसी लाइन लगा के एक्तम बराबर हमें सीधा करके लाइन लगाने है ये मार्किंग मैंने कर दी है तोनों साइड से अब ये कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर लेंगे ये दूसरी साइड का है ये भी हम कट कर लेते हैं यह कट्टिंग हमारी हो गई है अब यह हमारा यह तिर्शा है इस तरह से तो यहां पे भी हम सीधा करके इस तरह से लेंड लगा के कट करेंगे अब ये pattern हमारा ready हो गया है ये हमारा 16 inch ready हुआ है और इस side से ये हमारा 6 and half inch है अब ये piece हमारा ready है इससे हम cushion cover बनाएंगे तो ये मैंने इसके लिए बड़ा करना है हमें तो इसमें से कोई भी color हम ले सकते हैं इस side में ऐसे लगाएंगे और इस side में ये piece हमारा लंबाई में इतना ही है और यहां से मैंने चोड़े में लिया है 5 inch ये भी हमारा 5 inch है अब ये piece हम यहां पे इसके साथ join करेंगे यहां पे शिलाई लगाएंगे और ये piece इस side में join करते हैं ये मैंने शिलाई लगा के stitch कर दिया है इसके साथ कपड़ा अब उपर से भी हम एक सिलाई लगा देंगे जिससे की हमारी ये कपड़ा एकदम set आ जाएगा और एकदम अच्छी finishing आएगी ये हमारा front piece ready हो गया है अब हम back के लिए कपड़ा काटेंगे back के लिए हम इस तरह से कपड़ा काटेंगे जैसे ये हमारा back piece है और ये हमारा front piece है तो ये हमारा इतना आएगा यहां से पूरा ये हमारा इतना है और यहां से ये हमारा extra कपड़ा है यहां पे हम निशान लगा लेंगे ये extra कपड़ा मैंने 6 inch लिया है अब ये front piece हम उठा लेंगे और इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे पूरा ऐसे हाफ से भी काट सकते हैं और साइड से भी हम ऐसे काट सकते हैं तो मैं यहाँ से हाफ में काटूंगी यह मैंने फोल्ड कर लिया है यहाँ से हम कट कर लेते हैं यह हमारे दो पीस बन गे हैं इस तरह से अब यह पीस है हमारा इसको हम थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करेंगे और इस तरह फोल्ड करके यहां पर सिलाई लगाते हैं इस पीस पर भी यह सिलाई मेंने लगा दी है अब यह दोनों पीस हम सेट करेंगे जैसे यह हमारा फ्रंट पीस है तो इसको हम ऐसे रखेंगे यह सीधी स हैं इसको भी हम इस तरह से और से चाह है हम इसलिए लगा रहे हैं जैसे कि सिल्आ करते डायम हमारा कपड़ा हिले आप सिल्आ लगाएंगे जैसे यहां से लेके पूरे चार ओर सिल्ड़ाते हैं ये सिलाय मैंने लगा दी है चार ओर से अब हम कुशन को सीधा करेंगे जैसे ये कोर्नर है इनको अच्छे से निकाल लेंगे कुशन कबर को मैंने सीधा कर दिया है इस तरह से हमारा ये कुशन कबर बन गया है ये देखिए हमारा कितना अच्छा डिजाइन लग रहा है यह हमारी back side है, यहां से हम cushion डालेंगे, अब देखें इसमें मैंने cushion डाल दिया है, यह देखें हमारा design इस तरह से बना है, इस measurement में यह हमारा cushion 15 by 15 ready हुआ है, अगर आपको pillow cover बनाना है, तो वह भी हमारा इस तरह से ही बनेगा, इस design से हम pillow cover, cushion cover, bed sheet, जा baby bed sheet, कुछ भी अपनी imagination से बना सकते हैं, friends, cushion cover का design हमारा बन के ready है, वीडियो अगर अच्छा लगे, वीडियो को like करें, share करें, चैनल पे ने हैं, तो bell button भी दबालें, जिससे की मेरे अगले आने वाले वीडियो को notification आपको easily मिल जाएंगे, तो चलिए मिलते हैं next video में,